इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे the skeletal system, chapter 1 है ये class 5 की और New Trend Science की है ये, candid new trends in science. इसमें आपका part 1 वीडियो अपलोड कर दिया गया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ रहेगा, आप वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। पार्ट 2 बन रहा है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करें। सो हम लोग देखे हुए थे अपर लिम्स के बारे में उस वीडियो में लास्ट, और यहाँ से हम लोग और लोअर लिम्स के बारे में पढ़ेंगे। अपर लिम्स मतलब कि हमारे जो हैंड्स होते हैं ना, वो हमारा अपर लिम्स होते हैं। लोअर लिम्स मतलब कि हमारा दोनों लेग्स, उसको हम लोग लोअर लिम्स बोलते हैं। जो अपर पार्ट होते हैं हमारे लेग्स का, उसमें हमारा एक लार्जेस्ट बोन कंटेन किए हुए रहता है, उसको हम लोग थाई बोन बोलते हैं, जिसको फेमर भी बोला जाता है। जैसे कि आपका टोटली ये लेग है, तो लेग का जो ये अपर वाला बोन है, ठीक है, तो ये अपर वाला बोन को हम लोग थाई बोन बोलते हैं, ठीक है, जिसको हम लोग फेमर भी बोलते हैं। और उसके बाद जो लोअर पार्ट होगा, उसके नीचे वाला जो पार्ट होगा, ठीक है, इसमें दो तरह का बोन आपको देखने को मिलेगा। आपको भी हम जस्ट दिखा रहे हैं इसको क्या बोलते हैं। यहाँ पे देखो, ये तो हमारा नी हो गया, घुटना जिसको बोलते हैं। ये वाला जो आगे वाला जो बोन आपके सामने प्रेजेंट होता है उसको हम लोग टीबिया बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलेंगे, टीबिया। फिर उसके बाद जो इसके पीछे वाला बोन्स होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, फिबुला। गॉट it. ये हमारा लोअर लिम्स का है, और बाकी नीचे तो हमारा ये फिंगर्स वगैरह होते ही हैं। सो अब इसका हम लोग फंक्शन के बारे में पढ़ लेते हैं। फंक्शन तो आपको पता है कि इसको, इसकी मदद से, लोअर लिम्स की मदद से हम लोग चलने में, ठीक है, टहलने में, चलने में, दौड़ने में, ये सब हमको मदद मिलता है। और एक तरह से कह सकते हैं कि दोनों लेग्स के कारण हमारे जो ऊपर का जितना वेट है बॉडी का, उसको ये संभाले हुए रखता है, ठीक है, सपोर्ट देता है हमारे वेट को, है ना। कैसे ये ट्रीज़ है आपका, ट्रीज़ को पूरी तरह से कोई बड़ा ट्रीज़ होता है तो उसको कौन सपोर्ट करता है उसका, ये ट्रंक, ठीक है, ट्रंक जिसको हम लोग स्टेम भी बोलते हैं छोटे मोटे पौधों को, ओके। तो उसी तरह से हमारा जो लेग्स है सपोर्ट करता है। अब हम लोग पढ़ेंगे गर्डल्स के बारे में, ठीक है। ये क्या होता है कि ये बोनी रिंग लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो हमारे बॉडी में प्रेजेंट होते हैं, जिसको हम लोग गर्डल्स बोलते हैं। आपको बताएंगे कौन सा है। ये दो तरह का गर्डल्स होते हैं हमारे बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। कौन कौन सा हो गया, एक आपका यहाँ पे देखो शोल्डर गर्डल्स हो गया और दूसरा हिप गर्डल्स हो गया। आपके जो बाँ होते हैं ना, ठीक है, जहाँ से हैंड स्टार्ट होता है, ठीक है, तो उस यहाँ वाला जो जॉइंट होता है जहाँ से हम लोग अपना हैंड्स को राउंड राउंड घुमा सकते हैं, तो यहीं वाला बोन्स को हम लोग क्या बोलते हैं, गर्डल बोन बोलते हैं। यहाँ पे ये कॉलर बोन से बने हुए होते हैं और शोल्डर ब्लेड से बने हुए होते हैं, ठीक है। आपको जैसा यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे, उसी तरह से सेम आप देखने को मिलेगा आपका हिप वाला में जो कमर होता है ना वहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे ये तीन बोन से मिलकर बने हुए होते हैं। देखो एक ये बोन हो गया, एक ये बोन हो गया, एक ये बोन हो गया, तो तीन बोन मिलकर क्या बोन बनाता है, हिप बोन बनाता है। यहाँ भी उसी तरह से हम लोग राउंड राउंड कर सकते हैं अपने आ, हिप को, ठीक है। और स्केलेटल का भी यहाँ पे फंक्शन दिया हुआ है। स्केलेटल का फंक्शन होता क्या है, देखो तो आपको पता है स्केलेटल का फंक्शन फर्स्ट हमारे ये सपोर्ट करता है। सपोर्ट क्या करता है कि हमारे जितना भी बॉडी है, इंटायर बॉडी है, ठीक है, जो स्ट्रक्चर है उसका, वो एक तरह से हमारे इंटायर बॉडी का स्ट्रक्चरल पार्ट है, स्ट्रक्चरल पार्ट है, जिससे हमारा बॉडी का एक स्ट्रक्चर बना देता है ताकि हम किस शेप में दिख रहे हैं वो चीज़, ठीक है। ह्यूमन देखते हो ना, सब एक ही, सबका शेप एक ही रहता है, फिर फेस का ऊपर का देखोगे कि किसी का छोटा है किसी का बड़ा है स्केलेटल, लेकिन बाकी सबका सभी का शेप सेम ऐसा है कि नोज़ के जगह पे आइज़ आ गया किसी का, ऐसा तो नहीं है, लगभग सबका सेम होता है। ओके, प्रोटेक्शन, दूसरा प्रोटेक्शन है कि ये जो हमारा है स्केलेटल क्या करता है कि इंटरनल ऑर्गन्स जो हार्ट हो गया, जैसे ब्रेन हो गया हमारे, इसको क्या करता है सपोर्ट, कहने का मतलब ये कि प्रोटेक्ट करता है, बचा कर रखता है डेलिकेट इंटरनल ऑर्गन को, ठीक। नेक्स्ट आपका क्या है, मूवमेंट। पहले तो आपको पता है कि मूवमेंट क्या होता है, चलना, ठीक है। हम जो अपना बॉडी पार्ट्स को चलाते हैं या हम खुद से चलते हैं, ठीक है, तो ये हमारा अलग-अलग पार्ट्स, बॉडी पार्ट्स को अलग-अलग वे में मूवमेंट कराने में मदद करता है, ठीक है। आप जैसे कि मूव करा रहे हो, आप नाच रहे हो, गा रहे हो, या अपना हैंड्स को राउंड राउंड घुमा रहे हो, तो वो सब मूवमेंट का कारण क्या है, ये स्केलेटल के कारण आप ऐसा मूवमेंट करा पा रहे हो। दूसरा स्टोरेज है। स्टोरेज कहने का मतलब कि हमारे बॉडी में जो बोन्स है, बोन्स में क्या-क्या जमा होता है, क्या-क्या रहता है उसके अंदर। तो पहला आप देखोगे कि बोन्स में आपको मिनरल्स स्टोर होते हैं, कैल्शियम होते हैं, फास्फोरस होता है। ये सब जब हम लोग जैसे मिल्क वगैरह पीते हैं ना, बोला जाता है मिल्क पियो, उससे क्या होगा कि हमारा बॉडी में हड्डी मजबूत होता है, दांत मजबूत होता है। तो दांत किससे, कैल्शियम रहता है उसमें, जिसके कारण हमारा हड्डी और दांत मजबूत हो जाता है, ठीक है। तो उसी तरह से आ, उसमें स्टोरेज हड्डी में, बोन्स में स्टोर किए हुए रहता है यही सब चीज़, ओके, जिसके कारण हमारा हड्डी मजबूत होता है। दूसरा है ब्लड सेल प्रोडक्शन। ये कैसे प्रोडक्ट होता है, बोन मैरो जो हमारे हड्डी के अंदर होते हैं, ठीक है, बोन मैरो क्या करता है कि हेल्प्स करता है रेड ब्लड सेल को प्रोडक्ट करने में, ठीक है। बोन मैरो जो हमारे हड्डी के अंदर प्रेजेंट होते हैं वो क्या करेगा, मदद करता है कि जो रेड ब्लड सेल होते हैं, आरबीसी जिसको बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, इसको प्रोडक्शन करने में मदद करता है। नेक्स्ट आपका यहाँ पे जॉइंट है। जॉइंट क्या होता है कि जैसे कि बेसिकली हम लोग जानते हैं जैसे कि एक ये बोन है, ठीक है, और ये एक ये बोन है, दोनों बोन को आपस में जॉइंट कर दिए तो उसी को हम लोग जॉइंट बोलते हैं। लेकिन हमारे बॉडी में ऐसे बहुत जगह जॉइंट है जिसके कारण हम पैर को मोड़ सकते हैं, हाथ को मोड़ सकते हैं, इधर डायरेक्शन में मूव करवा सकते हैं, उधर डायरेक्शन, मतलब चारों तरफ। तो ये सब जॉइंट के कारण ऐसा होता है। अगर जॉइंट नहीं रहेगा तो आप कि, किसी भी डायरेक्शन में मूव नहीं करवा सकते हो, स्ट्रेट रहेगा तो स्ट्रेट रहेगा। जहाँ पे नहीं मूव करवा सकते हो वहाँ पे अगर मूव करवाना कोशिश करोगे तो आपका ये टूट जाएगा, ठीक है। वही बोल रहा है कि वो रीजन जहाँ पे ह्यूमन बॉडी का एक या एक से ज़्यादा हड्डी को आपस में मिलता है उसी को हम लोग जॉइंट बोलते हैं, और जॉइंट के कारण हम लोग अलग अलग बॉडी पार्ट्स को इधर उधर मूव कराने में मदद करता है। बोन्स जो होता है एक साथ हेल्ड रहता है वो लिगामेंट्स के कारण, मतलब कि जैसे कि यहाँ पे जॉइंट की है, घुटना वाला जो होता है ना, जो जॉइंट रहता है जहाँ पे हमारा घुटना होता है वहाँ पे लिगामेंट्स होता है, तो एक धागा टाइप रहने देखने को मिलेगा आपको। लिगामेंट्स के कारण क्या है कि उसको एक बांध के रखता है, ठीक है, मतलब कि वहाँ पकड़ के रखेगा, हड्डी को इधर उधर होने नहीं देता है। जिसका लिगामेंट टूट, ये टूट जाता है या नहीं रहता है तो उसमें क्या होगा कि जब वो चलेगा तो उसका पैर में लचक होगा, मतलब कि इधर उधर लचकना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि वो बांध कर नहीं रख पाएगा लिगामेंट्स के। ओके, तो आपको समझ में आ गया होगा। जो बोन का जो सरफेस होता है वो एक कनेक्टिव टिश्यू होता है वहाँ पे, जिसको हम लोग कार्टिलेज बोलते हैं। इसको हम समझा रहे हैं, जैसे कि अभी हम जो कैसे बोलते हैं घुटना में जहाँ पे ज्वाइंट करते हैं वहाँ पे ये हेल्ड करके कौन रखता है, लिगामेंट्स। और उसके बाद जो ये आपस में ज्वाइंट होता है तो आप सोचते हैं कि हम पैर को मोड़ रहे हैं तो हड्डी लगड़ाता क्यों नहीं है आपस में, क्योंकि आपस में तो है तो लगड़ाने से तो हम लोग को ऐसे भी हम लोग ऊपर से हल्का फुल्का भी स्क्रेचेस हो जाते हैं हड्डी वगैरह में तो बहुत दर्द देता है, लेकिन यहाँ पे क्यों नहीं दर्द देता है? तो ये इसलिए कि वहाँ पे एक कनेक्टिव टिश्यू होता है जो टिश्यू को आपस में कनेक्ट करके रखता है, जिसको हम लोग कार्टिलेज बोलते हैं। वो एक लुब्रिकांट का काम करता है जिससे हमारे आपस में लगड़ने में लगड़ा लगड़ाए नहीं हो, ठीक है, इसमें फ्रिक्शन ज़्यादा ना लगे, इसके कारण वो मदद करता है और अच्छी तरह से आप किधर भी मुड़ा सकते हो उसको, ठीक है। कार्टिलेज क्या प्रोटेक्ट करता है, बोन को फटने फटने चिरने से मदद करता है, ठीक है, और ये बोन्स को लाइफ को इंक्रीज़ कर देता है। अब हम लोग यहाँ पे जॉइंट्स के भी टाइप पढ़ने वाले, दो तरह का टाइप्स होते हैं, एक मूवेबल जॉइंट्स होते हैं, इमूवेबल जॉइंट्स होते हैं। देखो इसमें पहले हम लोग समझ लेते हैं क्या होता है। देखो मूवेबल जॉइंट क्या होता है ना कि इस मूवेबल जॉइंट में synovial कैविटी प्रेजेंट होता है, ठीक है, और इमूवेबल में synovial cavity प्रेजेंट नहीं होता है। अब आप पूछ रहे होगे सिनोवियल क्या है सर, तो अभी जो हम आपको कार्टिलेज बताया ना, कार्टिलेज यहाँ पे हम लोग को जॉइंट रहता है जो उसमें हम लोग जैसे कि हाथ वाला जो ये वाला जो हमको ड्रॉ करके आपको दिखा रहे हैं, जैसे कि ये आपका हैंड है, यहाँ से आप मुँह बैंड करते हो ना, तो बैंड करने से यहाँ तो हड्डी ज्वाइंट होगा तभी तो बैंड हो रहा है, टूट कर तो नहीं ना जो मुड़ मुड़ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसमें जहाँ जहाँ ज्वाइंट वाला होगा, जहाँ हम हड्डी को मूव करा सकते हैं, उसमें synovial कैविटी क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। इसलिए प्रेजेंट होते हैं क्योंकि जब हम मूव कराएंगे तो synovial कैविटी वही कार्टिलेज होता है जिसके कारण उसको आपस में लगड़ने में लगड़ाने से बचाता है, ठीक है, हड्डी का लाइफ को इंक्रीज़ करता है। और इमूवेबल में वो synovial कैविटी प्रेजेंट नहीं होता, इसलिए क्योंकि वहाँ हम लोग को बेंड कराना ही नहीं होता है, वो मुड़ेगा ही नहीं, तो क्या वहाँ पे कैविटी की, synovial कैविटी की क्या ज़रूरत है, ठीक है, समझ में आ गया।
आ, देखो दो तरह का यहाँ हम लोग पढ़े मूवेबल और इमूवेबल। मूवेबल मतलब ऐसा पार्ट्स को बोलते हैं जिसको हम मूव करा सकते हैं, इमूवेबल मतलब जिसको हम मूव नहीं करा सकते। जैसे लेग्स आप मोड़ कर बैठ जाते हो तो जहाँ घुटना वाला है वो आपका मूवेबल जॉइंट्स हो गया, ठीक है। हाथ वाला मूवेबल जॉइंट्स हो गया, कलाई वाला भी हम कह सकते हैं मूवेबल है। तो इस तरीक़ा से हम लोग मूवेबल उसको बोलेंगे जो मूव करा सके, इमूवेबल जस्ट उसका अपोजिट है जिसको हम मूव नहीं करा सकते हैं। इसको मतलब कि आ, इसमें मूवमेंट ऑक्योर होता है, मूवमेंट होता है, इसमें कोई मूवमेंट नहीं होता है, बताएं आपको। नेक्स्ट है इसमें कि इसमें बोन्स ऑफ स्कल, स्कल का जो बोन होता है ना उसको छोड़कर लगभग सभी पार्ट्स में आप देखोगे कि जॉइंट्स रहता ही है, स्कल में जॉइंट्स नहीं होता है, जिसके कारण वहाँ पे मूवमेंट नहीं होता। अब हम लोग पढ़ने वाले types of movable joint. Movable joints के भी टाइप्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ बोला जा रहा है कि चार टाइप्स होते हैं मूवेबल जॉइंट्स के। एक पहला आपका बॉल और सॉकेट जॉइंट्स हो गया, इसको आप हम सिंपल वैसे लैंग्वेज में समझोगे बॉल एंड सॉकेट जॉइंट को। जैसे कि एक आपका सॉकेट मान के चलो इस तरीक़ा से हो गया, आपका बॉल ये हो गया, तो हमारे हड्डी कुछ ऐसा हड्डी है, मतलब कि बोन्स है हमारे, जो बॉल और सॉकेट जॉइंट की तरह रहता है, और उसमें क्या होता है कि वो चारों डायरेक्शन में उससे आप मूव करा सकते हो। अब ये वाला आपको कहाँ पे देख रहे हो, हिप जॉइंट, कमर वाला, और फिर शोल्डर जॉइंट, बाँह वाला। आप देखते हो ना पूरा आपका जो ये हैंड्स होता है जहाँ से निकला हुआ रहता है, यहाँ से बाँह से, तो यहाँ से आप आराम से जब एक्सरसाइज करते हो तो पूरा राउंड राउंड आप घुमा लेते हो अपने हैंड हैंड को। तो यहाँ पे क्या होता है, बॉल और सॉकेट ज्वाइन होता है, ठीक है। इस तरीका सॉकेट रहेगा, यहाँ बॉल लाकर फिट हो जाएगा। अब ये बॉल के कारण क्या है कि चारों डायरेक्शन में वो मूव कर सकता है, ठीक है। तो ये आपका इसी तरह से ये आपका हिप वाला, कमर वाला भी आपका उसी तरह से होता है। कमर भी लोग सर्कस में जाओगे तो सर्कस वाला में जो गर्ल्स लोग होती है या कोई भी जो एक्सरसाइज पूरा फुल बॉडी मूव करवा लेती है, वहाँ पे देखोगे आपका कमर उसका पूरा मूव हो जाता है, ठीक है। तो वहाँ पे इसलिए क्योंकि वहाँ बॉल और सॉकेट ज्वाइन होता है, इसके कारण ऐसा होता है। शोल्डर हमारा उसमें भी बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट होता है, और इसमें लगभग हम सभी डायरेक्शन में मूव करा सकते हैं अपने बॉडी पार्ट्स को। नेक्स्ट है आपका हिंग जॉइंट। हिंग जॉइंट क्या होता है कि आप दरवाज़ा अपने घर में देखे होंगे तो दरवाज़ा में हिंग लगाया जाता है। उसमें क्या है कि दरवाज़ा कुछ इस तरीक़ा से होता है, तो दरवाज़ा में क्या होता है कि आप या तो बंद कर सकते हो या तो खोल सकते हो। ऐसा नहीं ना कि ऊपर भी ऊपर भी ले जा सकते हो, नीचे भी उसको डायरेक्शन में घुमा सकते हो, चारों डायरेक्शन में नहीं ना घुमा सकते हो। उसमें सिर्फ हम खोलेंगे बंद करेंगे, मतलब लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट ही कर सकते हैं। उसमें दो डायरेक्शन में सिर्फ मूव करा सकते हो, उसके अलावा कोई डायरेक्शन में उसको मूव नहीं करवा पाओगे, ठीक है। जैसे कि डोर, वही बताया एग्जाम्पल, डोर जो एक पीछे और एक आगे के मूवमेंट होता है, रोटेशन नहीं होता है। उसी तरह से आपका बॉडी में भी कुछ ऐसा पार्ट्स है जो सिर्फ आगे और पीछे होता है। आप कौन कौन सा, एल्बो हो गया, नीज हो गया, एंकल्स हो।
ठीक है, ये सब सब आपका हिंग जॉइंट का एग्जाम्पल्स है। ठीक है, एल्बोज वगैरह देखे होंगे आपको, घुटना वगैरह हो गया, एंकल हो गया, उसमें दो ही तरह से आप अपना आ, हाथ को देखते हो ना, दो डायरेक्शन में घुमा सकते हो, बंद कर सकते हो, खोल सकते हो बॉडी बढ़ा बनाते वक्त। ठीक है, तो वो दो ही डायरेक्शन में ना घुमा रहे हो। लेग्स वाला भी पार्ट्स उसी तरह से होता है। तो ये सब एग्जाम्पल है हिंग जॉइंट। देख लो यहाँ पे हिंग जॉइंट का, ये आपका एंकल वाला हो गया, ठीक है, हैंड का जो पार्ट है रिस्ट वाला, रिस्ट वाला भी आपका वही हो गया, यहाँ पे आपका लेग्स वाला हो गया। ये हिंग जॉइंट का एग्जाम्पल। नेक्स्ट है आपका pivot joint. Pivot joint में क्या होता है कि आपका जो गला वाला जो होता है ना, नेक जो होता है, ये जो आपको नेक दिखाई दे रहा है, इसमें एक इधर आप घुमा सकते हो, एक इधर घुमा सकते हो। अपना गर्दन को एक साइड में, एक लेफ्ट राइट इस तरीका से हम घुमा सकते हैं। इसमें देखो ये वाला हड्डी में जाकर यहाँ पे क्या होता है कि ये जॉइंट होता है, और ये ये भी एक बॉल टाइप ही हम कह सकते हैं इसको, उस टाइप रहता नहीं है। pivot joint में बॉल टाइप रहता है, मतलब कि बॉल टाइप नहीं रहता है, उसका हड्डी कुछ इस तरीका से जॉइंट रहता है कि वो सिर्फ दो ही डायरेक्शन में हमको अलाउ करता है मूवमेंट करने के लिए। ठीक है, इसका जो रहता है साइड में एक सिंगल बोन होता है राउंडेड में, आ, रिंग टाइप स्ट्रक्चर होता है इसमें। ठीक है, अंगूठी टाइप आप देखोगे यहाँ पे ये सब सारा रिंग टाइप स्ट्रक्चर होता है। इसी रिंग टाइप स्ट्रक्चर में जाकर ये फिट हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि साइडवेज मूवमेंट होता है इसमें। दो साइड में आपको नेक में फर्स्ट और सेकंड, ये एक साइड लेफ्ट एक साइड लेफ्ट में लाई राइट में आप मूवमेंट करा सकते हो। और इसमें वर्टिब्रा में ये जाके अटैच्ड होता है। ठीक है, वर्टिब्रा मतलब कि वर्टिब्रल कॉलम जो हमारे पीछे होते हैं, ठीक है, जो हमारा बैकबोन होता है उसमें वर्टिब्रल कॉलम, उसमें जाकर ये हड्डी जाकर अटैच हो जाता है। ओके, इस टाइप का जॉइंट्स को हम लोग pivot joint बोलेंगे। ग्लाइडिंग जॉइंट किसको बोलेंगे इसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं। ये जो हमारा लास्ट जॉइंट है, इस जॉइंट में होता है ना, जो ग्लाइड्स होता है एक दूसरे में कभी भी मूवमेंट नहीं कर सर्कुलर डायरेक्शन में। अभी बता रहे हैं इसके बारे में, समझोगे। इसमें मतलब कि सबसे कम में मूवमेंट होता है, थोड़ा बहुत मूवमेंट होता है। जैसे कि आपका जो बैकबोन हो गया ना, बैकबोन में आप कैसे झुकते हो, मतलब कि एक्सरसाइज करते वक्त, तो उस टाइम मूवमेंट के कारण आपका बैकबोन के कारण आप पीछे की ओर पूरा तरह से ऐसे झुक पाते हो। ठीक है, तो वो कहाँ से मूवमेंट हो रहा है, वो वर्टिब्रल कॉलम जो होते हैं उसके कारण वो बैंट होता है, तब जाकर अगर वो वहाँ पे मूवमेंट नहीं होता तो आप पीछे की ओर झुकते तो आपका बैकबोन टूट जाता है। देख लो यहाँ पे एग्जांपल में ये जो आपका बैकबोन है, ठीक है, इसमें देखो ये वाला जो हमारा कॉलम आपको दिखाई दे रहा है, ये जब आप बैक की ओर झुकते हो तो इसके कारण क्या होता है कि मूवमेंट अलाउ करता है। अगर ये यहाँ पे वर्टिब्रल कॉलम नहीं होता जॉइंट में तो आपका क्या होता है कि वहाँ पे आप पीछे की ओर बैंड नहीं कर सकते थे। ठीक है, आपका ये हड्डी बिल्कुल क्रैक हो जाता। ओके, अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं मसल्स की, ठीक है। मसल्स क्या होते हैं? मसल्स आपको पता है कि हमारे बॉडी में सॉफ्ट टिश्यू होते हैं, इसको टच करोगे तो बहुत सॉफ्ट होता है और लगभग 600 से ज़्यादा मसल्स आपके बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। टाइप्स ऑफ मसल्स, अलग-अलग मसल्स होते हैं, उनके फंक्शन पे उसको अलग-अलग डिवाइड किया गया है मसल्स के फंक्शन पे। जैसे कि एक आपका वॉलेंट्री मसल्स होता है, एक इनवॉलेंट्री मसल्स होता है। दो टाइप्स के आपको आ, मसल्स होते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि एक स्मूथ मसल्स होता है, एक कार्डियक मसल्स होता है, और सबके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। देखो यहाँ मसल्स का क्लासीफाई किया गया है। मसल्स दो तरह का, वॉलेंट्री और इनवॉलेंट्री। वॉलेंट्री में दो तरह का भी डिवाइड किया गया है। वॉलेंट्री में आपका इनवॉलेंट्री में एक स्मूथ आता है, एक कार्डियक आता है। वॉलेंट्री मसल्स उसको बोलते हैं जिसमें आपको कहाँ कहाँ प्रेजेंट होगा, आर्म्स में, लेग्स में, हैंड्स में, फीट में, ये सब जगह पे आपको वॉलेंट्री मसल्स प्रेजेंट होते हैं। इनवॉलेंट्री मसल्स आपको इंटरनल ऑर्गन्स में प्रेजेंट होते हैं और एक्सटर्नल ये और आपके हार्ट में प्रेजेंट होते हैं कार्डियक मसल्स, ठीक है। कि जैसे कि हम लोग इनवॉलेंट्री मसल्स में दो तरह का मसल्स देखे, एक स्मूथ देखे और एक कार्डियक देखे। तो स्मूथ मसल्स आपको इंटरनल ऑर्गन में प्रेजेंट हो, जैसे स्मूथ स्टोमक वगैरह में, और कार्डियक मसल सिर्फ आपका हार्ट में प्रेजेंट होता है। बाकी इंटरनल ऑर्गन जितना भी है सब आपको कहाँ पे प्रेजेंट मिलेगा, आपके बॉडी के अंदर में, ठीक है। जैसे वॉलेंट्री मसल्स हम देखें कि वॉलेंट्री मसल्स उसको बोला जाता है, ठीक है, उसको बोलते हैं वॉलेंट्री मसल जो आ, हम लोग के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। अब कैसे इसका एग्जांपल समझो, आपका क्या मसल, जैसे आप लेग्स हो गया, हैंड्स हो गया, फिट हो गया, ये आप खुद से कंट्रोल कर सकते हो। आप हाथ को अभी चला रहे हो, आपको बोला जाए कि रोको तो रोक सकते हो ना, ऐसा नहीं ना कि आपको बोला जाए कि रोको तो आप नहीं रोक पाओगे। तो ये आपको खुद से कंट्रोल कर पा रहे हो, तो ऐसे मसल्स को हम लोग क्या बोलेंगे, वॉलेंट्री मसल्स बोलेंगे, ठीक। जैसे कि स्केलेटल मसल जो आपके आर्म्स लेग्स में प्रेजेंट, अरे ये बात समझ, तो वो सब हमारा वॉलेंट्री मसल्स होते हैं। एग्जाम्पल्स आपको यहाँ पे दिया गया है। नेक्स्ट आपका इनवॉलेंट्री मसल। इनवॉलेंट्री मसल्स आपको खुद से कंट्रोल उसको नहीं कर पाओगे, वो खुद से वर्क करता है, आपके थ्रू वर्क नहीं करेगा। आप उसको चाहोगे तो आप रोक नहीं पाओगे, कंटिन्यू वर्क करते रहता है। इसमें इनवॉलेंट्री में दो तरह का मसल्स हम लोग देखे थे, स्मूथ था एक कार्डियक था। स्मूथ मसल्स आपको कहाँ पे पाया जाएगा, इंटरनल ऑर्गन में, जैसे कि स्टोमक हो गया पेट में और इंटेस्टाइन में, ठीक है, ये सब जगह में आपको पाए जाते हैं इनवॉलेंट्री मसल्स, ठीक है। इसको भी आप खुद से कंट्रोल नहीं कर पाओगे। कार्डियक मसल्स क्या होते हैं, ये आपके हार्ट के वॉल में प्रेजेंट होता है। जैसे आपका जो हार्ट है ना, उसके अंदर का जो दीवार होगा, मतलब कि कैसे बलून होता है, तो बलून का अंदर का जो अगर अंदर घुस गया बलून में तो आपको क्या दिखाई देगा, सामने से वॉल टाइप दिखाई देगा, तो वॉल होता है। उसी तरह से हार्ट के अंदर जो वॉल होगा वो आपको अंदर वाला पार्ट्स को कार्डियक मसल्स बोलेंगे, ठीक है। जो क्या करता है, मदद करता है ब्लड को पंपिंग करने में पूरे बॉडी पार्ट्स में, क्योंकि ब्लड यहीं से आता है, ब्लड यहीं से आता है तो क्या होता है कि यहाँ से पंप होता है, एक मोटर की तरह काम करता है पूरे बॉडी पार्ट्स में, ये ब्लड को देता है पंप करके, ठीक है। तो इसका यही काम होता है। तो I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब, और एक क्लास थ्री का भी हम इसका ट्रेंड साइंस का बनाएंगे, ठीक है। कल आपको अपलोड कर दिया जाएगा। Bye, take care.